मध्यप्रदेश में करणी सेना के आंदोलन के दौरान कुछ अग्यात लोगों ने सीम शिवराज को लेकर अभधरिता के नारे लगाये थे जिसके बाद पुलिस ने एक की गिरफतारी कर आरोपी को पुलिस रिमांड पर लिया है इस मामले में राजपूत समाज और राजपूत महापंचायत में निशाना साधा है उनका कहना है कि जिस व्यक्ती ने भी इस तरह के शब्दों का प्रयोग किया है वो राजपूत हो ही नहीं सकता और ना ही उसका राजपूत समाज से कोई वास्ता है हाला कि पूरे मामले में सियम शिवराज ने बड़ा दिल दिखाते हुए करणी सैने को माफ कर दिया है हम पहले एक कारिकम कहीं और करने वाले थे लेकिन मुख्य मंत्री जी ने कहा कि नई भाई मैं आपको अपने घर बुलाता हूँ घर बुला के सम्मान किया हमारी 21 मैं से 18 मांगे पूरी की और उसके बाद ये जो आठ तारिक को अंदोलन हुआ ये तो उचित ही ने इसका कोई मतलब नहीं था ये सिर्फ और सिर्फ अपनी राजनेतिक रूटिया सेखने के लिए एक व्यक्ति विसेस ने बर्गला कर भीड़ लाया बर्गला कर गाली गलोच का जो वीडियो वायरल हुआ जब मैंने भी वायरल होते वीडियो को देखा तो सचमुच मुझे लगा कि ये राजपूत तो हो नहीं सकते राजपूत इस तरीके की हरकते नहीं कर सकता ये राजपूतों को बदनाम करने की एक साजिश है